अस्सलाम वालेकुम जी, आज हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ेंगे AC through R L series circuit. Last time आपने देखा था आर सी सीरीज सर्किट था, तो ये उससे थोड़ा सा डिफरेंट होगा। अब हम रजिस्टर को और इंडक्टर जिसकी इंडक्टेंस एल है उसको हम सीरीज़ में कनेक्ट करेंगे विद द AC सोर्स। तो ये इंडक्टेंस आ गई और ये कैपेसिटर रजिस्टर आ गया। अब जो टोटल आप प्रोवाइड कर रहे हैं पोटेंशियल वो वी है, डिवाइड होगा, इसके क्रॉस आ जाएगा वी एल और इसके क्रॉस होगा वी आर, और करंट सेम रहेगा। सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सेम रहता है, तो सीरीज कॉम्बिनेशन में करंट सेम है लेकिन पोटेंशियल डिवाइड होता है। तो पोटेंशियल क्रॉस आर जो आएगा वो वी आर होगा, by Ohm law V is equal to I R होगा, which is in phase with the I, और वो आई के साथ इन फेस होगा। आपको पता है रजिस्टर में से वोल्टेज और करंट इन फेस रहते हैं। और अब बात करते हैं इंडक्टर की। Potential across inductor L is V L is equal to I X L. X L इसकी रिएक्टेंस होती है, जैसे उसकी रेजिस्टेंस है, तो which lead the current by 90 degree. और इसमें जो वोल्टेज आएगा इंडक्टर के अक्रॉस वो करंट को लीड करेगा बाय एंगल 90 डिग्री या फिर पाई बाय टू। तो अब हम ओवरऑल इसकी वेक्टर डायग्राम ड्रा करेंगे और फिर हम इम्पीडेंस कैलकुलेट करेंगे और एंड पे वो जो फेज डिफरेंस आएगा ओवरऑल करंट और वोल्टेज में और वो भी कैलकुलेट करेंगे, इम्पीडेंस डायग्राम ड्रा करेंगे। तो देखें सबसे पहले तो आ, हम करंट ड्रा कर लेते हैं, वो हमारा रेफरेंस है, आई जो है वो दोनों का सेम है। वी आर जो है वो तो आपको पता है इन फेस है विद द आई, तो वो उसी डायरेक्शन में। वी एल जो है वो लीड करेगा, इसलिए वी एल को आप यहाँ 90 डिग्री पर ड्रा कर दें और उसको लिख दें कि ये वी एल है और वो बराबर होगा आई एक्स एल के। ये वी आर तो वो आपको पता है आई आर के ही बराबर होता है। देखें इनके दरमियान कितना एंगल आ गया, 90 डिग्री। अब वोल्टेज दो हिस्सों में डिवाइड हो गए। अब आपने इसका जो है ना रिजल्टेंट निकालना है, वो आप इनको वेक्टर्स के तौर पर ट्रीट करेंगे तो हेड टू टेल रूल, तो यहाँ मिला दीजिए इसकी लाइन को, ये ओवरऑल we आ गया जिसे आप I Z कहेंगे, जेड मीन ओवरऑल इम्पीडेंस जो होगी। अब ओवरऑल वोल्टेज और ओवरऑल करंट के दरमियान एंगल थीटा मौजूद है। तो देखें ओवरऑल वोल्टेज अब लीड कर रहा है करंट को। रजिस्टर के अंदर दोनों चीज़ें इन फेज थी, इंडक्टर के अंदर वोल्टेज लीड कर रहा है। ओवरऑल इफेक्ट क्या आया, ओवरऑल वोल्टेज करंट को लीड करेगा बाय एंगल थीटा, 90 नहीं थीटा, वो फाइंड भी करेंगे। तो पहले तो रिजल्टेंट वोल्टेज निकालते हैं, वी आर एम एस जो है वो निकलेगा, और इसमें देखें दो कंपोनेंट्स आ गए, वी आर का स्क्वायर और प्लस वी एल का स्क्वायर। वैल्यूज लगाएं, वी आर की जो वैल्यू है वो आपको पता है आई आर और साथ में स्केयर, फिर इसकी आई एक्स एल, इसका भी स्केयर। आई कॉमन ले लें स्केयर के साथ और वो स्केयर रूट से कैंसिल होकर बाहर भी आ जाएगा, तो अंदर बच जाएगा R square plus X L square. फिर इम्पीडेंस का फार्मूला जो होता है वो V R M S over I R M S के बराबर होता है। यहाँ वैल्यूज़ लगा दें वी आर एम एस की, जो कि I into R square plus X L square square root divided by I R M S, ये कैंसिल हो जाएगा। इम्पीडेंस जो आ गई वो जी R square plus X L square आ गई। ठीक है जी, ये ओवरऑल इम्पीडेंस आ गई इसकी। अब बात करते हैं एंगल की, थीटा। तो इसका रिजल्ट लिखेंगे कि ओवरऑल we जो है leads the current by nine, by theta, by theta. तो वो आप कैलकुलेट करेंगे यहाँ पे। तो थीटा कैलकुलेट करने के लिए वही टेन यूज़ करेंगे आप। Tan theta is equal to देखें V L over V R. Theta को सेपरेट कर लीजिए, टेन उधर जाके इन्वर्स हो जाएगा। वी एल की value I X L, X L बेशक यहाँ पुट भी कर लें आगे फर्दर, एक्स एल की जो वैल्यू है वो ओमेगा एल होती है, वो भी पुट कर सकते हैं यहाँ पे। तो यहाँ आई आर तो ये कैंसिल हो जाएगा, आई बाकी रिमेनिंग पोर्शन रह गया, ओमेगा की जगह वैल्यू लगा दें ओमेगा एक्स एल की, ओमेगा एल ओवर आर। अब इम्पीडेंस डायग्राम देखें इसकी भी, इसमें देखें जो रेजिस्टेंस है वो तो वही हॉरिजॉन्टल लेवल पे, क्योंकि आई और वी आर इधर ही हैं, और जो रिएक्टेंस आई है इंडक्टर की तरफ से एक्स एल वो इधर है, और जो इम्पीडेंस है वो इधर आ गई, और इनके दरमियान एंगल थीटा वो इसी फार्मूले से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। ये इम्पीडेंस डायग्राम हो गई। ठीक है जी, तो इसको बेशक ये डॉटेड से मिला भी दें आप। ठीक है जी, अब इसमें देखें क्या हुआ, ओवरऑल जो वोल्टेज है वो करंट को लीड कर रहा है बाय एंगल थीटा। रजिस्टर के अंदर दोनों इन फेज थे, वोल्टेज और करंट, जबकि इंडक्टर के अंदर क्या हुआ, वोल्टेज लीड कर रहा था तो उसका इफेक्ट क्या आया, ओवरऑल सर्किट में वोल्टेज अब लीड कर रहा है करंट को। तो ये भी Filter_circuit है, जो कल पढ़ा था आर सी सीरीज सर्किट, वो भी Filter_circuit था। लो फ्रीक्वेंसी हाई फ्रीक्वेंसी को सेपरेट करते हैं, आपको याद होगा ये जो रजिस्टर, जो जो इंडक्टर और कैपेसिटर हैं, ये फ्रीक्वेंसी के साथ इनकी जो रिएक्टेंस है वो वेरी करती है, तो हाई फ्रीक्वेंसी लो फ्रीक्वेंसी को सेपरेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं। अब साथ ही छोटी सी और चीज़ बात कर लेते हैं, वो है Power_in_AC_Circuits। यहाँ AC circuit अब लगाया कि कल आपने जो पढ़ा आर सी और आज आपने आर एल पढ़ा, इसमें पावर जो है ना वो डिसिपेट हो रही है क्योंकि आर लगा हुआ है, आर तो डिसिपेट करता है। तो अब यहाँ पर जो पावर डिसिपेशन है वो कैसे फाइंड करेंगे वो देखते हैं।
देखें Power_in_AC_Circuits, आपने R C R L circuit पढ़ा, उसमें आपने देखा ओवरऑल वोल्टेज और करंट इन फेस नहीं रहते, उनके दरमियान फेज डिफरेंस है, थीटा वो आपने कैलकुलेट भी किया। तो फिर जो पावर का फार्मूला है हमारे पास जनरली वी आर एम एस और आई आर एम एस, इनको मल्टीप्लाई करने से पावर आ जाती है, जैसे हम मालूम कर सकते हैं। लेकिन ये फार्मूला तब तक वैलिड है जब तक वोल्टेज और करंट जो है वो इन फेस हो। अगर इनके दरमियान फेज डिफरेंस होगा फिर ये फार्मूला वैलिड नहीं रहता। तो मैं आपको डायग्राम ड्रा कर देता हूँ। अभी जो देखें हमने दो डायग्राम पढ़ी हैं आर सी और आर एल सर्किट में। मैं आर एल सर्किट की इस तरह की थी, इसमें आई इधर और वोल्टेज जो था ओवरऑल वो इधर था, तो उनके दरमियान एंगल थीटा था। अब आई को हम रेफरेंस रखते हैं, आई सेम रहता है सर्किट के अंदर, सीरीज सर्किट है, तो यहाँ से परपेंडिकुलर ड्रा करें, परपेंडिकुलर ड्रा कर दिया तो ये जो चीज़ आ गई ये आ गई वी आर एम एस और साथ कॉस थीटा, और ये V R M S sine theta, उसको लिखने की ज़रूरत नहीं है। ये V R M S cos theta आया, देखें वो किस की डायरेक्शन में है, वो आई की डायरेक्शन में, बिल्कुल आई के पैरेलल, यानी कि V R V R M S cos theta I R M S के साथ इन फेस है। तो आप इसकी मदद से पावर फाइंड आउट कर सकते हैं। यहाँ पावर फैक्टर वन है, यानी यहाँ कोई भी चीज़ नहीं, वन है। और यहाँ अब क्या आ जाएगा, वी आर एम एस और साथ कॉस थीटा और साथ मल्टीप्लाई किसको करोगे, आई आर एम एस को, तो पावर क्या बन जाएगी, वी आर एम एस और आई आर एम एस और साथ क्या आ जाएगा, कॉस थीटा। तो अब याद रखना है कि यहाँ पावर फैक्टर कितना है, कॉस थीटा है। और जो ऐसा सर्किट जिसमें वोल्टेज और करंट इन फेस होते हैं वहाँ पावर फैक्टर वन होता है। वोल्टेज और करंट इन फेस नहीं होंगे जैसे कि R C R L circuit में, तो पावर फैक्टर कॉस थीटा आ जाएगा। कॉस किस एंगल का, जो वोल्टेज और करंट के दरमियान फेज डिफरेंस होगा। तो इस तरह Power_in_AC_Circuit जो डिसिपेट हो रही है वो आप फाइंड आउट कर सकते हैं। नेक्स्ट फिर इंशाल्लाह ये जो आर सी एल यानी रजिस्टर कैपेसिटर इंडक्टर, इनको सीरीज और पैरेलल में कनेक्ट करके फिर इनको स्टडी करेंगे, वो रेजोनेंस सर्किट कहलाते हैं। अल्लाह हाफिज़।